नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं heel spur के बारे में। तो heel spur क्या होता है, कैसे होता है, उसको ट्रीट किस तरह से करते हैं, ओवरऑल जैसे हम हर वीडियो की शुरुआत में मैं यही बोलता हूँ, तो इसी के बारे में आज हम इस वीडियो में आगे बात करेंगे। अ, सबसे पहले बात करते हैं कि heel spur क्या होता है इसके बारे में। हमारे बॉडी के अंदर हील या फिर एड़ी के अंदर जो कैल्केनियस बोन होता है, उस बोन के ऊपर बोनी आउटग्रोथ या फिर बोनी ग्रोथ बन जाती है, उसकी वजह से उस पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है चलते समय खास करके। तो इस मेडिकल कंडीशन को हम heel spur ऐसे बोलते हैं। इस heel spur को आप यहाँ पर इस फोटो में इस वक्त देख सकते हो। तो इसके बाद हम बात करेंगे कि heel spur किस वजह से होती है, इसके कारण क्या होते हैं इसके बारे में। तो heel spur होने का एक मेन रीज़न होता है कैल्शियम डिपॉजिट्स। अगर किसी पेशेंट के बॉडी के अंदर कोई, अगर वो पेशेंट मान लो कि कैल्शियम सप्लीमेंट्स कुछ ले रहा है, तो जो एक्सेस कैल्शियम है जो कि बॉडी से ठीक से यूटिलाइज नहीं हो रहा है, तो जो एक्सेस कैल्शियम है वो वहाँ पर उस बोन के अंदर, हील के अंदर जा कर के डिपॉजिट हो सकता है, उसके वजह से उस पेशेंट में heel spur हो सकती है। इसके बाद उस पेशेंट के पैरों के अंदर जो मसल्स होते हैं, जो लिगामेंट्स होते हैं, उनके ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा स्ट्रेस आना, ज़रूरत से ज़्यादा टेंशन आना, इसकी वजह से भी उस पेशेंट के अंदर heel spur की बीमारी हो सकती है। पिछले एक वीडियो में मैंने बात की थी प्लांटर फासिया के बारे में, तो उस प्लांटर फासिया के ऊपर भी अगर ज़रूरत से ज़्यादा स्ट्रेस आता है तो उस तरह के कंडीशन में भी उस व्यक्ति में heel spur की प्रॉब्लम हो सकती है। इसके बाद हम बात करेंगे, अ, heel spur के जो साइंस और सिम्टम्स होते हैं, जो लक्षण होते हैं उनके बारे में। सबसे पहला तो लक्षण होता है कि उस पेशेंट को अपने हील के अंदर काफ़ी ज़्यादा दर्द महसूस होता है। दर्द के साथ साथ उस पेशेंट को अपने हील के अंदर टेंडरनेस महसूस होती है। मतलब कि अगर आप उस पेशेंट के हील्स के ऊपर थोड़े से ऐसे पालपेट करोगे, थोड़ा सा प्रेस भी करोगे, थोड़ा हाथ भी लगाओगे, तो फिर उस पेशेंट को दर्द महसूस होगा। तो इस तरह से हील के ऊपर टेंडरनेस होना, हील के अंदर बहुत ज़्यादा दर्द होना, ये इसके महत्वपूर्ण लक्षण है। इसी के साथ साथ किसी किसी पेशेंट में हील के ऊपर सूजन आना, वहाँ पर डिस्कलरेशन या फिर रेडनेस होना, ये भी लक्षण देखे जा सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे heel spur के डायग्नोसिस के बारे में। तो ऑब्वियस सी बात है, उस पेशेंट को ठीक से फिजिकल एग्जामिन करने के बाद उस पेशेंट के हील का हमें एक्सरे लेना है। डिजिटल एक्सरे आप लेंगे, उसको एंटेरोपोस्टीरियरली और लैटरल साइड से लेंगे, तो उस पेशेंट के एक्सरे में ही हम इस तरह से heel spur के प्रॉब्लम को डायग्नोस कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे heel spur के बीमारी के ट्रीटमेंट के बारे में। तो heel spur के बीमारी को ट्रीट करने के लिए हमें सबसे पहले तो सेल्फ केयर के बारे में बात करनी चाहिए। तो पेशेंट अपने हील्स के ऊपर 20 मिनट के लिए आइस को अप्लाई कर सकता है। मतलब कि जहाँ पे दर्द हो रहा है एड़ी के ऊपर या फिर हील के ऊपर, वहाँ पे उस पेशेंट को 20 मिनट के लिए आइस अप्लाई करना है या फिर बर्फ़ लगाना है।
इस तरह से उस पेशेंट को दिन में तीन बार करना है, सुबह, दोपहर, रात में। बाहर से वहाँ पे आइस अप्लाई करना है। ये पहली चीज़ वो पेशेंट सेल्फ केयर के अंडर कर सकता है। इसके बाद उस पेशेंट को कुछ एनाल्जेसिक, कुछ दर्द को कम करने वाली या फिर सूजन को कम करने वाले मेडिकेशंस भी दिए जा सकते हैं। इसके अंदर हम उस पेशेंट को पैरासीटामोल या फिर आइबुप्रोफेन और बाकी जो भी एन एस है उनके अंदर जो भी ड्रग्स है उनको भी इस तरह के पेशेंट में ज़रूरत के अनुसार इस्तेमाल किया जा सकता है, ताकि उस पेशेंट में जो दर्द है, जो टेंडरनेस है उसको कम किया जा सके। बाद उस पेशेंट को एडवाइस किया जाता है कि वो अपने शूज़ के अंदर हील वेजेस या फिर हील कप्स भी पहने, जिसकी वजह से हील्स के ऊपर ज़्यादा प्रेशर ना आए। इसके लिए कुछ अलग तरह के शूज़ या फिर फुटवेयर्स भी मिलते हैं जिनके अंदर हील जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है, जिसकी वजह से उस पेशेंट के हील्स के ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस या टेंशन नहीं आता है। तो आपको आपके डॉक्टर को कब मिलना चाहिए हील स्पूर के लिए, इसके बारे में अगर हम बात करें तो अगर आपको आपके एड़ी के अंदर या फिर हील्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है, आप उस दर्द को सहन नहीं कर पा रहे और इसकी वजह से आप चल भी नहीं पा रहे हो, अगर ऐसी कंडीशन है तो आपको आपके डॉक्टर के पास जल्द से जल्द जाना चाहिए। इसके बाद आपके डॉक्टर आपको कुछ फिजियोथेरेपी देंगे, कुछ इंजेक्शंस भी देंगे, इसके साथ कुछ मेडिकेशंस जिनके बारे में हमें अभी हमने बात की वो मेडिकेशंस भी देंगे। उसके बाद सॉफ्ट हील वाले कुछ फुटवेयर्स पहनना, हील कप्स का इस्तेमाल करना, वेजेस इस्तेमाल करना, ये भी चीज़ें की जा सकती है। कुछ हील स्पूर के जो मेजर केसेस होते हैं वहाँ पे सर्जरी या फिर ऑपरेशन करने की भी ज़रूरत हो सकती है। इस ऑपरेशन के अंदर हम दो चीज़ें दो चीज़ें मेनली कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम हील स्पूर जो है उस हील स्पूर को ऑपरेट करके रिमूव कर सकते हैं, इससे भी उस पेशेंट को आराम होता है। इसके बाद उस पेशेंट में हम उसके हील्स के अंदर जो प्लांटर फैसी है उसको भी सर्जरी करके रिलीज़ कर सकते हैं, जिसकी वजह से उस पेशेंट के स्पूर के ऊपर या फिर हील के ऊपर जो एक्सेसिव प्रेशर, एक्सेसिव टेंशन आ रहा है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है और पेशेंट को आराम हो जाता है। तो ये कुछ मेन लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है जो कि हील स्पूर के पेशेंट में अप्लाई की जाती है। Thanks for watching this video till then. Thank you very much.